नमस्कार, Zee Business और Property Plus के तमाम दर्शकों को नववर्ष की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। 2023 का आगमन हो चुका है और नया साल नए सपने, नई आशाएं, नए लक्ष्य लेकर आता है। जाहिर है चुनौतियां भी आती हैं। हम इस शो में बात करते हैं देश के सबसे अहम सेक्टर रियल एस्टेट और इंफ्रा की। आज के शो में हम बात करने वाले हैं रियल्टी सेक्टर इस नए साल को किस तरह से देख रहा है, क्या लक्ष्य तय किए गए हैं, बीते वर्ष को देखते हुए इस साल कैसा ट्रेंड रहने वाला है प्रॉपर्टी मार्केट में, निवेश, बिक्री, नए लॉन्च के लिहाज से 2023 से कैसी उम्मीदें हैं, सप्लाई साइड की बात ठीक है, डिमांड साइड कैसी उम्मीदें हैं, इस साल रियल्टी sector consumer centric approach रखने के लिए क्या कुछ योजनाएं बना रहा है, ऐसे ही तमाम मुद्दों पर करेंगे आज बात। तो हमारे साथ कई इंडस्ट्री experts हैं, उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ हैं राजन बंदेलकर, प्रेसिडेंट नरेडको नेशनल, अरविंद नंदन है हमारे साथ, एमडी सेविल्स इंडिया, अमित रमानी है हमारे साथ, फाउंडर ऑफिस कोवर्किंग स्पेस, और सौरभ गर्ग भी हमारे साथ हैं, को फाउंडर नो ब्रोकर डॉट कॉम। तो सबसे पहले बहुत स्वागत करेंगे आपका Zee Business पर और नए वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं, बधाई। तो राजन सर, सबसे पहला सवाल आपसे ही होगा। पिछले दो साल developers के लिए बड़े शानदार रहे हैं, ब्रांडेड developers का मार्केट शेयर भी आधे से अधिक हो चुका है, फिर चाहे बात सेल की हो, न्यू लॉन्च की हो, तो इस साल आप लोग क्या उम्मीद और लक्ष्य लेकर चल रहे हैं?
नमस्कार दीपक जी, और मैं आपके माध्यम से सारे दर्शकों को very happy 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 new year. ये दो साल तो बहुत ही अच्छे गए और दो साल अच्छे गए उसके अंदर मैं सबसे पहले तो सरकार को, स्पेशली महाराष्ट्र गवर्नमेंट को तहे दिल से धन्यवाद और शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि सबसे पहले उन्होंने कदम उठाया और उन्होंने, आप मानोगे नहीं कि sixty percent, fifty to sixty percent stamp duty में राहत दी, जो एक बहुत बड़ी थी। ताकि क्या बोलते हैं कि आज अपन ने बोलता है कि जो ट्रैफिक जाम हुआ हुआ था, कि जो आज लग रहा था कि बायर्स घर बैठा हुआ था और developers भाव कम नहीं कर पा रहे थे और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी उतना कम नहीं हो रहा था, तो ये सारी चीज बोलते हैं ना कि सारे, वो बोलता है ना कि सारे भगवान ने एक ही साथ आशीर्वाद दे दिया, वैसी हालत हो गई रियल एस्टेट इंडस्ट्री के लिए और होम बायर के लिए भी। और जिन्होंने जिन्होंने अपना मकान लिया हुआ है कि वो आज सच में खुश है, क्योंकि अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो लैंड में कम से कम 25 से 30% रेट में इजाफा हुआ है और प्रॉपर्टी में भी जो रेडी प्रॉपर्टी है वहां पर भी 5 से 8%, वो 5 से 8% इसलिए कि हमने हमारे मेंबर लोगों को बताया हुआ है कि जितना आप प्राइस रिजनेबल रखोगे तो सेल चालू रहेगी। तो जैसे मूवी में कहा जाता है कि एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट, वैसे रियल एस्टेट में सेल सेल सेल, ये तीनों अगर बिके तो ही अपनी गाड़ी चलती है। और मैं बहुत ही पॉजिटिव हूं और आपको पता है कि मैं दिल से बोलता हूँ, बेबाक बोलता हूँ, और जो सच लगता है और जो दिल पे लगता है वही बोलता हूँ। तो real estate industry next 2023 में 100% बहुत ही बढ़िया करेगी, बहुत ही अच्छा करेगी।
ये सही कहा आपने कि पिछला साल बेहतर रहा, हमारी इम्यूनिटी मजबूत हो गई है कोरोना को देखते हुए, लेकिन मुझे लगता है कि इस कोविड में सबसे अधिक मजबूत इम्यूनिटी रियल्टी सेक्टर की हो गई है, जिसकी सेहत दिन ब दिन तंदुरुस्त होती जा रही है। बहरहाल अरविंद सर आपके पास आते हैं। बीते एक साल में जहां एक और लगातार ब्याज दरें बढ़ी हैं, तो वहीं इसके साथ घरों की बिक्री भी रिकॉर्ड बनते टूटते दिख रही है। हाउसिंग में कैसा ट्रेंड रहेगा, किस सेगमेंट में और टिकट साइज में ग्रोथ और किसमें चैलेंजेस दिख सकते हैं?
देखिए, हाउसिंग और कमर्शियल दोनों में हमने इस साल ग्रोथ देखी है, लेकिन इसको थोड़ा बारीकी से देखना जरूरी है। तो सबसे पहले तो ये है कि जो हमारे इनेबलर्स थे वो बहुत अच्छे रहे पिछले एक डेढ़ साल में। मैं सिर्फ इस साल की बात नहीं कर रहा हूँ। तो हमारा इंटरेस्ट रेट जो बेंचमार्क लेंडिंग रेट है वो आरबीआई ने होल्ड करके रखा चार परसेंट पर डेढ़ साल से ऊपर तक। अलग-अलग क्वार्टर्स में थोड़ा बिहेवियर अलग-अलग रहा है। कमर्शियल में अगर आप देखें तो क्वार्टर वन, क्वार्टर टू में बहुत तेजी थी, क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर में थोड़ी मंथर गति से डिमांड चली है। रेजिडेंशियल में क्वार्टर वन, क्वार्टर टू में और क्वार्टर थ्री में भी आ, हर क्वार्टर में लगभग हमने तीस बत्तीस हजार की सेल देखी है और क्वार्टर फोर में वो थोड़ी सी बढ़ी हुई दिखती है। अब सवाल ये है कि ये डिमांड जो है ये किन किन सेगमेंट से आ रही है। इस साल हमने देखा कि न सिर्फ मिड सेगमेंट बल्कि जो हमारा प्रीमियम सेगमेंट है उसमें भी काफी बढ़ोतरी आई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले कम से कम दो क्वार्टर्स तक हमारा जो प्रीमियम सेगमेंट है वो बढ़ता रहेगा। मिड सेगमेंट जो है वो जैसा है वैसा चलेगा। अगर इंटरेस्ट रेट में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आया तो वो भी बढ़ेगा, लेकिन प्रीमियम सेगमेंट के बढ़ने की संभावना बहुत ज्यादा बन चुकी है। जब हम प्रीमियम सेगमेंट की बात कर रहे हैं तो मैं उन सेगमेंट्स की बात कर रहा हूं जो दो करोड़ से ऊपर के सेगमेंट है, जहां सत्रह अठारह हजार यूनिट्स की बड़े आसानी, बड़े आराम से सेल हुई है। तो ये वो सेगमेंट है, मिड सेगमेंट, प्रीमियम सेगमेंट, इन दोनों में काफी तेजी आई है और आगे इसके बने रहने की संभावना काफी मजबूत दिखाई पड़ती है। तो दीपक जी, अगर इसको समराइज करूं तो कहना, कहने का मतलब यह है कि क्वार्टर दर क्वार्टर एक डिफरेंस दिखाई पड़ा है डिमांड के पैटर्न में, और इस साल भी ये बने रहने की संभावना दिखाई पड़ती है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, प्रीमियम और मिड सेगमेंट में बीते साल मजबूत डिमांड दिखी है, तो वहीं आने वाले साल भी अनुमान है कि इस बार इस सेगमेंट में तेजी रहेगी। हालांकि ब्याज दरें बढ़ते रहने के बावजूद डिमांड बनी हुई है, ये देखने वाली बात है। अमित जी आपके पास आते हैं, को वर्किंग सेक्टर में इस साल कैसी उम्मीदें बन रही हैं, ऑक्यूपेंसी रेट कैसा रहने वाला है, क्योंकि लगभग पूरी तरह से हम कोविड एरा से निकल आए हैं, बीते साल के मुकाबले इस साल नंबर्स कैसे रहेंगे?
दीपक जी 2022 तो लैंडमार्क ईयर रहा कोवर्किंग के लिए। ऑलमोस्ट आउट ऑफ अड़तीस मिलियन स्क्वायर फीट जो पूरी इंडस्ट्री में कमर्शियल का टेकअप हुआ, उसमें से seven plus million square feet coworking का है। आज जो कोवर्किंग आज कोविड जब आया 2020 में, जो 25 मिलियन स्क्वायर फुट की इंडस्ट्री थी, आज 75 मिलियन स्क्वायर फुट की हो गई है। uh, सारी लीजिंग जो 2022 में हुई उसमें से 13 प्रतिशत कोवर्किंग का टेकअप था। तो दीपक जी, ये तो बड़ा क्लियर हो गया है कि कोवर्किंग है mid from becoming sort of a fence sitter kind of scenario, अब वो बिल्कुल मेन स्ट्रीम में आ चुका है। एंटरप्राइजेस, एसएमईज और स्टार्टअप्स तीनों जो टेकअप करते हैं कमर्शियल रियल एस्टेट, वो तीनों are fully full into coworking right now as a option उनके रियल एस्टेट के लिए। सो, 2023 में मेरा यह मानना है दीपक जी, दो तीन ट्रेंड कंटिन्यू करेंगे। डिस्ट्रीब्यूटेड वर्क अब इस्टेब्लिश हो चुका है, हर कंपनी ये डिसाइड कर चुकी है कि वो हर सिटी में मल्टीपल लोकेशंस बनाएगी जो लोगों के घर के पास होगी। टीयर वन सिटीज में मल्टी लोकेशन जो कोवर्किंग इजी आंसर बनता है हर एक के लिए। कंपनियाँ एक दो लोकेशन बनाने के लिए तो इंफ्रास्ट्रक्चर रखती हैं इंटरनली, बट जब उनको 10 से 15 लोकेशन एक सिटी में बनानी पड़ती हैं, 50 से 100 सीट होगी, तो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। तो फ्लेक्सिबिलिटी, स्पीड और जो अपना कैपिटल ऑपरेटिंग लेवरेज लेके कोवर्किंग के साथ जाना, वो ट्रेंड कंटिन्यू करेगा। सेकंड, uh, हमारा यह मानना है कि टीयर टू सिटीज में ग्रोथ की बढ़ोतरी होगी, ना सिर्फ बड़ी I T I T S कंपनियाँ बट इंडियन कंपनियाँ जो अपने कॉल सेंटर या अपने नॉलेज प्रोसेसिंग सेंटर सेटअप करना चाहती हैं। हमारी डिमांड 400 से 500 प्रतिशत बढ़ी डिमांड साइड पे।
हम्म।
uh, मेरा ये मानना है कि 2023 में वो और बढ़ेगी।
बिल्कुल, यानी को वर्किंग के लिहाज से भी नया साल काफी सकारात्मक दिख रहा है, उम्मीदें बनी हुई हैं। सौरभ जी, आपसे समझना चाहेंगे, रियल एस्टेट में एक बहुत बड़ा सेगमेंट है रेंटल प्रॉपर्टी का। हालाँकि आपने अभी हाल में अपनी रेंटल मार्केट की एनुअल रिपोर्ट भी जारी की है, तो क्या की ट्रेंड्स देखने को मिले हैं इस रिपोर्ट में? बाकी 2023 में रेंटल मार्केट कैसा करता हुआ दिख रहा है?
तो दीपक जी, अगर आप रेंटल मार्केट में देखेंगे तो पिछले दो साल रेंटल मार्केट के लिए काफी खराब रहे थे, लेकिन इस साल में हमने देखा कि अब सब लोग एकदम ही वर्क प्लेस के पास रहना चाहते हैं, गेटेड सोसाइटीज की बहुत ज्यादा डिमांड है, तो एकदम से काफी रेंटल इन्फ्लेशन देखा गया। तो मतलब मेजर सिटीज में 12 से 18 परसेंट तक रेंटल इन्फ्लेशन देखा, डिमांड बहुत ज्यादा थी। एंड जो गेटेड सोसाइटीज ऑफिस के पास हैं, कई कई जगह में तो 25 से 40 परसेंट तक हमने इन्फ्लेशन देखा।
इसका एक काफी पॉजिटिव रब ऑफ था कि, कि इतने रेंट्स बढ़ रहे थे तो रेंटल यील्ड भी अगर आप देखेंगे तो कुछ कुछ सिटी में चार परसेंट पाँच परसेंट टच करने लगी। तो काफी लोग जो कि रेंटल देख रहे थे वो बाय की तरफ शिफ्ट कर गए। तो हमने देखा कि मेजर डिमांड जो है अगर आप एंड यूजर की देखेंगे वो इसलिए आई क्योंकि वो कंपैरिजन सिर्फ ये नहीं देखता है कि इंटरेस्ट रेट कितना बढ़ गया है, वो देखता है कि इंटरेस्ट रेट कितना है और मुझे रेंट कितना पे करना है, उसके बीच का डिफरेंस दिखता है। तो इसकी वजह से भी आप जो एकदम एकदम देख रहे हैं इतनी डिमांड जो बाय में आ रही है, उसका रीजन ये भी है कि रेंटल यील्ड भी ज्यादा हो गई है। चाहे वो एंड यूजर है चाहे वो इन्वेस्टर है, वो भी सोच रहा है कि अगर मुझे चार से पांच परसेंट रेंटल यील्ड मिलने वाली है प्लस कैपिटल एप्रिसिएशन भी मिलने वाला है तो ये तो काफी सेफ इन्वेस्टमेंट है। तो उस तरह का भी हमने देखा कि, कि हुआ। आगे 2023 में रेंटल की डिमांड तो एवरग्रीन है, आई थिंक वो कंटिन्यू रहेगी। और जैसे कि हमने अभी चर्चा करी कि हमने भी ये देखा कि लग्जरी सेगमेंट में काफी ज्यादा डिमांड आ रही है। लग्जरी सेगमेंट में तीन करोड़ के ऊपर में हमने देखा कि हमारे पास बायर्स थ्री टाइम्स हो गए हैं पिछले साल के कंपैरिजन में।
हम्म। बिल्कुल।
और प्लॉट्स एक नया सेगमेंट है जो कि काफी बड़ी उसमें अब की बार इस साल आया है कि लोग लैंडेड प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं।
हम्म।
तो ये भी एक बड़ा ट्रेंड हमने हमने देखा कि अभी तक क्या था कि जितने भी लोग हैं वो लोग लैंड खरीदना चाहते थे, क्योंकि हम लोग सब लोग काफी लोग मिडिल क्लास टाउन से आए हैं एंड हमेशा लैंडेड प्रॉपर्टी में रहे हैं, बट कभी कोई ऑप्शन नहीं था।
जी।
बट अगर आप इस साल में देखेंगे तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट जंप है लैंडेड प्रॉपर्टी ऑप्शन पे, जाके मेजर डेवलपर्स ने लैंडेड प्रॉपर्टी लॉन्च किया है।
वाह। हम्म।
तो इसलिए उस पर काफी ज्यादा डिमांड देखा है और मुझे लगता है कि ये लग्जरी और लैंड का डिमांड कंटिन्यू रहेगा।
Rajan sir, developers real estate industry का बेस है, आपके प्रोजेक्ट्स तय करते हैं कि मार्केट की दिशा कैसी रहने वाली है। इस साल ग्लोबल सिचुएशन को देखते हुए डेवलपर्स की रणनीति क्या रहने वाली है? फोकस हाउसिंग पर रहेगा, कमर्शियल पर रहेगा, रिटेल पर रहेगा या फिर नए trends warehousing, data centre, logistic parks की ओर बढ़ता हुआ नजर आएगा?
दीपक जी, क्या है इसमें डेवलपर में भी कैटेगरी है। जो कमर्शियल करता है वो कमर्शियल ही करता है, जो अफोर्डेबल करता है वो अफोर्डेबल करता है, जो लग्जरी करता है लग्जरी करता है। लेकिन अभी जो सौरभ जी ने बताया है कि वैसे ये एक नया सेगमेंट डेवलप हुआ है कि प्लॉटेड डेवलपमेंट का। प्लॉटेड डेवलपमेंट इसलिए हुआ ताकि क्या होता है कि लोगों को, हर आदमी को बड़ा घर तो चाहिए लेकिन वो सिटी में अफोर्ड नहीं कर पाता है। तो ये जो लैंडेड प्रॉपर्टी है, लैंडेड प्रॉपर्टी में हंड्रेड परसेंट काफी लोगों ने प्लॉट्स के जितने भी प्लॉट्स है उसके प्रोजेक्ट लॉन्च किए हुए हैं और उनकी बिक्री भी अच्छी हुई है और उनके दाम भी बहुत बढ़े हुए हैं। सेकेंड थिंग जो मैं देखने कहना चाहता हूं यहाँ पर कि रेंटल जो बढ़ गया है वो in a way real estate industry के लिए पॉजिटिव हो गया है, क्योंकि जबकि अगर आप देखो कि अगर आप जो अगर रेंट ही अगर चार से पांच परसेंट अगर आप रेंट दे रहे हो तो उसी लेवल पे तो आपकी ईएमआई आ रही है। <clears throat> तो अगर आप रेंट देते रहो उसके बजाय ईएमआई में खुद का मकान खरीद लो, ये आज लोगों ने देखा हुआ है। और जितने भी मिलेनियल्स है पहले जो मिलियनर्स थे वो बिलीव नहीं करते थे कि ओन प्रॉपर्टी करने में, वो सोच रहे थे कि हमने रेंट पे प्रॉपर्टी ले लिया, दो तीन साल रह गए दूसरे जगह। They used to change their job also very frequently. Wherein आज वो ट्रेंड रहे तो भी लोगों को एक पक्का हो गया है कि अपना खुद का एक मकान कोई ना कोई सिटी में जहां पर भी उनको लग रहा है उनका बेस है वहां पर चाहिए। तो आज जो डेवलपर जो पीछे से करते आ रहा है वही चेंज करेगा। और मैं लोगों को सुझाव भी ये देता हूं कि जबकि जब तक उसको पूरा नॉलेज नहीं है वो नेक्स्ट चीज में नहीं जाना चाहिए, वरना क्या करते कि वो कहावत है ना कि जेनु काम तेरू करे, मतलब जिसको जो समझता है वो करे, बीजा करे तो गोता खाए।
<laughs>
तो उससे बेहतर है कि अपने को आता है वही शांति से करो।
हाँ। बिल्कुल ठीक है, जिसको जो समझ में आए वो वही करे, इधर उधर के चक्कर में ना पड़े। मुझे लगता है कि इधर उधर के चक्कर में देश भर में हजारों प्रोजेक्ट स्टक पड़े हुए हैं, ग्राहक फंसे हुए हैं। तो यहाँ वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे कि नए साल में डेवलपर्स की रणनीति क्या रहने वाली है, फोकस किधर है और अपॉर्चुनिटीज कहाँ नजर आ रही हैं। छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back, आप देख रहे हैं Property Plus और आज हम बात कर रहे हैं 2023 में रियल एस्टेट सेक्टर के आउटलुक की और हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़े हुए हैं। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। तो अरविंद सर आपके पास आते हैं। ब्रेक से पहले हम राजन सर के पास बात कर रहे थे इस साल डेवलपर्स का फोकस किधर रहने वाला है, तो इसी सवाल को आपसे भी समझना चाहेंगे कि जब कोविड टेंशन थी तो डेवलपर्स का फोकस लैंड बैंक बढ़ाने की ओर दिखा था, नए लॉन्च काफी पीछे छूट गए थे। अब जब ग्लोबली हालात को बहुत बेहतर नहीं कहा जा सकता, हालांकि हम तमाम देशों के मुकाबले अच्छी स्थिति में हैं, ऐसे में भारतीय रियल एस्टेट में क्या रणनीति दिखेगी? जारी प्रोजेक्ट पूरे करने पर फोकस रहेगा, नए लॉन्च बढ़ेंगे या 2023 में कुछ अलग ट्रेंड बढ़ता हुआ दिखेगा?
देखिए, सबसे पहले तो ये ध्यान देना जरूरी है कि हमारा या दुनिया का कोई भी रियल एस्टेट मार्केट जो होता है उसका सबसे बड़ा हिस्सा 75-80% तो रेजिडेंशियल ही होता है। रेजिडेंशियल के कई प्रकार हैं, लेकिन रेजिडेंशियल होता है। फिर बाकी में कमर्शियल होता है, कमर्शियल में IT या नॉन IT हो सकता है, रिटेल होता है, हॉस्पिटैलिटी होता है, और अब कुछ नए सेगमेंट्स भी उभर आए हैं। और अब मैं मुख्य मुद्दे पर आता हूं कि इस वर्ष में कौन-कौन से वो सेगमेंट हैं जिनमें बढ़त देखने की हमें गुंजाइश बनती है। तो ये तो हमने अभी जैसा, जैसी चर्चा भी की कि रेजिडेंशियल सेगमेंट, खास करके मिड सेगमेंट और मिड सेगमेंट से ऊपर जो है उसमें बढ़ोतरी की काफी गुंजाइश है। हम सब ने बात की है कि जो इंटरेस्ट रेट की डिपेंडेंस है वो इतना मैटर नहीं करती है। और वो सेगमेंट जो कि ईएमआई डिपेंडेंट नहीं है, यानी कि upper mid segment, premium segment, luxury segment, वो इस समय काफी पुख्ता स्थिति में है। तो एक तो वो सेगमेंट हो गया जिसमें कि हम बढ़त देखने की आ, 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 मेरा अंदाजा लगा सकते हैं। दूसरा, जिस सेगमेंट पर हम अक्सर नजर डालते हैं लेकिन देखना भूल जाते हैं, वो ये है कि कमर्शियल में दो सेगमेंट ऐसे हैं जिन्होंने कि बड़ी सतत ग्रोथ की है। एक पर अमित ने बात कर ली, कोवर्किंग। कोवर्किंग हम समझ रहे थे 2020 में कि ये खत्म हो गया है, ये गिरते गिरते नीचे 6-7 परसेंट मार्केट शेयर पे आ गया था। आज ये वापस साढ़े चौदह पंद्रह परसेंट की शेयर पे आ गया है और इसने ये सिद्ध कर दिया है कि आने वाले समय में ये और मजबूत होता जाएगा। तो अगर कमर्शियल की बात करें, आईटी तो हम सब समझते हैं, बीएफएसआई यानी कि बैंकिंग भी हम सब समझते हैं, लेकिन ये कोवर्किंग फ्लेक्स स्पेसेस का जो सेगमेंट है इसकी बढ़त बने रहने की पूरी संभावना है। इसके अलावा आप देखिए इस साल रिटेल की एक रीट आने की पूरी पूरी संभावना है। हम अक्सर इस चीज को नजरअंदाज कर देते हैं कि रिटेल और हॉस्पिटैलिटी ने काफी बुरी मार सही थी कोविड के दौरान, लेकिन इनमें भी अब वापस से रिकवरी शुरू हो गई है। मुझे ऐसा लगता है हमें इन दो सेगमेंट्स पर भी नजर रखनी चाहिए क्योंकि इनमें इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट होने की संभावना बनती है। तो ये तीन चार हैं दीपक जी जिनमें कि हम कह सकते हैं कि हमारी नजर बनी रहे एक इन्वेस्टर के तौर पर। और जैसा मैंने शुरू में कहा, पूत के पांव पालने में दिखते हैं जिस तरह, उस तरह से डेटा सेंटर की ग्रोथ भी दिखाई पड़नी शुरू होने लगी।
बिल्कुल, जिस तेजी के साथ डेटा सेंटर्स में निवेश दिख रहा है, डेवलपर्स का फोकस दिख रहा है, ऐसे में आने वाला समय डेटा सेंटर्स के लिए काफ़ी अहम माना जा रहा है। अमित जी, यूरोप और अमेरिका समेत कई देश मंदी की चपेट में आते दिख रहे हैं, जो जग जाहिर बात है, कंपनियां कॉस्ट कटिंग कर रही हैं, लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है। हालांकि इसका एक दूसरा पहलू भी है कि ऐसे में आउटसोर्सिंग के चलते हमारे यहाँ ऑफिस डिमांड बढ़ जाती है। इस बार जो मंदी की आहट है उसमें हमारे लिए कैसे संकेत दिख रहे हैं?
मार्केट्स में लोगों को कॉस्ट कटिंग और सेविंग्स लानी होती हैं, तो वो कॉस्ट कटिंग कैसे आएगी? आप एक एक्सपेंसिव रिसोर्स का काम लेके एक you know most more cost effective resource को देंगे तो आपका कमी uh, कम होगा ओवरऑल एक्सपेंस। तो मेरा तो ये मानना है कि जब रिसेशन या ये जो मंदी का माहौल बनता है डेवलप्ड कंट्रीज में, तो उससे तो हमेशा इंडिया को फायदा ही हुआ है। आप कोई भी दौर उठा के देख लीजिए, लेट नाइन्टीज का, लेट 2010, अर्ली 2010 का, सब टाइम पे इंडिया को तो बेनिफिट ही रहा है ओवरऑल। थोड़ा बहुत तीन चार छह महीने का होता है इधर उधर, बट ओवरऑल तो ग्रोथ इज देयर. सेकंड, जैसे मैंने कहा कि अब इंडिया की जो स्टोरी है वो इतनी स्ट्रांग हो चुकी है, एंड यहाँ पे जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रही है, जो इंडियन कंपनीज को बढ़ोतरी दे रही है, स्टार्टअप्स को सुनिकॉर्न यूनिकॉर्न बना रही है, उनका भी इतना काम हो गया है कि वो भी एक मेजर सेगमेंट बन गई है जो I T I T S के कंपैरिजन, जो प्योरली पहले मल्टीनेशनल रहती थी, I T I T S, Indian I T I T S कंपनियां भी अपनी बढ़ोतरी कर रही हैं। और सबसे बड़ी बात, जो स्टार्टअप का इकोसिस्टम है, ऑलमोस्ट प्रिडिक्शन है कि इस साल 100 यूनिकॉर्न से भी ज्यादा आने की उम्मीद है। 2023 भी बहुत स्ट्रॉन्ग ईयर रहेगा अपने स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए। तो उसके करते मेरे हिसाब से तो डिमांड जो है ओवरऑल बढ़ेगी, वो चाहे यूरोप यूएस की हो या इंडियन मल्टीनेशनल्स की हो या इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम की हो।
एक अंतिम सवाल आपसे सौरभ जी, रीजन वाइज अगर हम देखें तो रेंटल मार्केट में सबसे अधिक ग्रोथ किन शहरों में देखने को मिल रही है और इसकी बढ़ती वजह क्या देख रहे हैं आप?
तो देखिए, जो भी जो भी ऐसे शहर हैं जहाँ पे कि IT demand है, जैसे कि बैंगलोर, पुणे, हैदराबाद, तो वहाँ पे काफी काफी डिमांड देखने को मिली है, क्योंकि ये सब लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे और मार्च के बाद वापस आ गए, तो इसका काफी बड़ा रीजन एक तो ये है। दूसरा, I think एक चीज, एक बड़ा ट्रेंड और देखने को मिला है कि कोविड के बाद जो बड़े घर की डिमांड है, three B H K, four B H K, वो भी काफी ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि अभी भी कई जगह हाइब्रिड चल रहा है, ऐसा नहीं है कि आपको पूरे टाइम ही ऑफिस जाना है, तो लोगों ने बड़ा घर लेने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
एंड uh, काफी लोग जो हैं इसमें वर्क प्लेस के पास भी रहना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि कोविड के बाद बहुत ज्यादा ट्रैफिक सारे शहरों में ही हो गया है। मैं तो बैंगलोर में रहता हूँ जहाँ पे कि ट्रैफिक की बहुत ही बुरी हालत है, बट बट सब जगह ट्रैफिक बहुत ज्यादा बढ़ गया है, तो people want to stay closer to the work place.
हम्म।
ये एकदम रिवर्सल है जो हमने 2019, 2020, 21 में देखा था कि लोग बोल रहे थे कि हम कहीं से भी काम कर सकते हैं, तो वो एकदम ही रिवर्सल हो गया है।
जी। हम्म। Correct.
And society, gated societies के अंदर जो है अगेन डिमांड बहुत ज्यादा है।
हम्म।
That's the first preference, more than 50% people say कि उनकी फर्स्ट प्रेफरेंस है कि गेटेड सोसाइटी में रहना है।
हम्म।
तो ये इन्हीं सभी शहरों में देखा है और इसी के चलते हुए हम देख रहे हैं कि जो जो कि गेटेड वाले सोसाइटीज है, क्लोजर टू वर्क प्लेस है, वहाँ पे रेंटल इन्फ्लेशन 25% से 40% हो गया है बैंगलोर, पुणे, हैदराबाद जैसे शहरों में।
हम्म, हम्म।
तो उसका एक काफी बड़ा रीजन ये है। बट ओवरऑल आई थिंक सारे ही शहरों में हमने डिमांड देखी है, ऐसा नहीं है कि मुंबई, दिल्ली पीछे है या चेन्नई पीछे है, वहां पे भी काफी डिमांड देखी गई है।
बिल्कुल। ठीक। तो शो के अंत में एक और अहम सवाल कि नए साल में हर कोई नई तरह से जीने की कोशिश करता है, किसी न किसी तरह का संकल्प लोग लेते हैं, तो राजन सर, इस बार आपका न्यू ईयर रेजोल्यूशन क्या होने वाला है?
Sir, new year new year resolution ये है कि पहले सेहत देखो, कोरोना कब भी आ सकता है तो पहले सेहत ठीक करो।
अमित जी, आपका न्यू ईयर रेजोल्यूशन क्या रहेगा?
दीपक जी, इस साल का न्यू ईयर रेजोल्यूशन है कंपनी को आईपीओ ले जाना।
अरे वाह, क्या बात है। सौरभ जी आप?
मैं न्यू ईयर रेजोल्यूशन लेता नहीं हूँ दीपक जी, तो कोई न्यू ईयर रेजोल्यूशन नहीं है मेरा।
<laughs> क्या बात है, हर दिन एक जैसा, ग्रेट।
<laughs>
ओके, और अरविंद सर, आप क्या संकल्प लेने वाले हैं इस नए साल पे?
हाँ, हमारा भी ऐसा ही है कि कुछ नया रेजोल्यूशन तो नहीं लेते, लेकिन जैसा राजन जी कह रहे थे कि सेहत अच्छी रखो, सेहत पे ध्यान रखो, यही होता है।
बिल्कुल, तो हमारा भी रेजोल्यूशन है कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छे शो बनाएं, घर खरीदारों से जुड़े रियल एस्टेट के जो मुद्दे हैं उन पर मजबूती के साथ बात रख सकें। बहरहाल पूरी चर्चा को अगर हम समझें तो 2023 को लेकर रियल एस्टेट developers काफ़ी बुलिश हैं। भले ही ब्याज दरें बढ़ती रह सकती हैं, लेकिन डिमांड भी मजबूत बनी हुई है। कमाल की बात तो यह है कि मिड सेगमेंट के अलावा प्रीमियम सेगमेंट में बम्पर डिमांड दिख रही है। जो अगर हम को वर्किंग की बात करें तो को वर्किंग सेक्टर के लिहाज से टीयर टू शहरों में मजबूत डिमांड बनती दिखेगी। रेंटल मार्केट में डिमांड बढ़ी है, किराया भी बढ़ा है, इस साल भी ये क्रम जारी रहता दिख रहा है। रिटेल हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में दिक्कतें थीं, लेकिन अब लगातार इन सेक्टर्स में तेजी दिखनी शुरू हो गई है। ग्लोबल मंदी की आहट भले है, लेकिन हमारा मार्केट काफ़ी हद तक तैयार है। इसी के साथ राजन जी, अरविंद जी, अमित जी और सौरभ जी, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना समय निकालने के लिए। तो आज के शो में फिलहाल इतना ही। एक बार फिर Zee Business और Property Plus के तमाम दर्शकों को नए वर्ष की हार्दिक बधाई और आप स्वस्थ रहें, संपन्न रहें और खुश रहें। नमस्कार।